तो दोस्तों आपका आई टू स्टडी टीम पर और हम आज पढ़ेंगे MP G K and science. हम कर रहे हैं एमपी पुलिस कांस्टेबल्स के प्रीवियस पेपर सॉल्व करेंगे दोस्तों आज। और हम पिछली वीडियो हम बना चुके हैं, यदि आपने पिछली वीडियो नहीं देखी है तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर देख सकते हो। और दोस्तों आज पढ़ेंगे अपन, आज कौन कौन से क्वेश्चन करेंगे एम पी जी के और science के। पहला क्वेश्चन है, अधिनियम को खालिस्तान के दिन राष्ट्रपति स्वीकृति मिली थी, कौन से? 15 जून 2005 को मिली थी। अगला क्वेश्चन है, कृषि अवशेषों से सीएनजी बनाने वाला भारत का पह प्रथम जैव सीएनजी प्लांट खालिस्तान में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में। इसका आंसर हुआ महाराष्ट्र। सबसे लंबी अवधि का कार्यकाल रहा है, सबसे लंबी अवधि का कार्यकाल रहा है जवाहरलाल नेहरू जी का। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? किसके द्वारा हटाया जा सकता है? इसका आंसर है दोस्तों संसद के द्वारा। दोस्तों बहुत सरल क्वेश्चन आते हैं। यदि सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र में खालिस्तान में स्थित है, कहाँ पर स्थित है दोस्तों ये? ये स्थित है श्री हरिकोटा। सेकंड वाला आंसर इसका सही। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य में अधिकतम वन आच्छादन है? इसमें होगा दोस्तों आपका आंसर Madhya Pradesh में। अगला क्वेश्चन, भारत में 12 ज्योतिर्लिंग हैं, उनमें से दो Madhya Pradesh में कहाँ स्थित हैं? उनमें से दो Madhya Pradesh में कहाँ स्थित हैं? उज्जैन और ओंकारेश्वर। पहला आंसर होगा इसका। अभी दोस्तों एमपी जीके के और अपन फिर बाद में करेंगे science की करेंगे, पहले एमपी जीके के क्वेश्चन करते हैं पूरे। अगला क्वेश्चन है, 1965 में हुए भारत पाकिस्तान युद्ध के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री। लाल बहादुर शास्त्री थे। अंतिम मुगल सम्राट कौन था? अंतिम मुगल सम्राट द्वितीय थे, बहादुर शाह द्वितीय। हीराबाद कहाँ पर स्थित है? इसमें कैमूर जिले में। भारत के किस पड़ोसी देश में सुंदरवन फैला हुआ है? भारत के किस पड़ोसी देश में सुंदरवन फैला हुआ है? बांग्लादेश। इसका आंसर होगा बांग्लादेश। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध गायक तानसेन कहाँ से थे? प्रसिद्ध गायक तानसेन कहाँ से थे? ग्वालियर से थे।
अगला क्वेश्चन है, सोन नदी का उद्गम खाली स्थान के समीप है। सोन नदी का उद्गम कहाँ पे है? अमरकंटक के समीप है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अब आते हैं दोस्तों अपने science के क्वेश्चन। प्रीवियस क्वेश्चन कर रहे हैं अपन। बहुकोशिकीय जीवों के विषय में गलत तथ्य क्या चयन करें। दोस्तों क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन में पूछा है बहु बहुकोशीय जीवों के विषय में गलत तथ्य का चयन करें। गलत क्या है उसको चयन करना है अपन को। चलो दोस्तों इसके ऑप्शन देखते हैं अपन। प्रकार प्रत्येक प्रकार की कोशिका विशिष्ट कार्य करने के लिए होती है, ये तो सही है दोस्तों। सभी कोशिकाएं जीवन संबंधी कार्य करती हैं, ये भी सही है। और तीसरा, सभी कोशिकाएं समरूप होती हैं, नहीं होती। चौथा क्वेश्चन दिया है, प्रत्येक कोशिका का अलग अस्तित्व होता है। प्रत्येक कोशिका का अलग अस्तित्व होता है, इसका दोस्तों सही है। इसलिए इसमें अपन क्वेश्चन में पूछा था गलत तथ्य का चयन करें, इसलिए इसमें अपना कौन सा तीसरा वाला आंसर हुआ, सभी कोशिकाएं समरूप होती हैं, ये वाला आंसर होगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, समतल दर्पण में आभासी प्रतिबिंब सदैव इस पर निर्मित होता है। किस पर होता है? दर्पण के पीछे, दर्पण के पीछे। अब अगला क्वेश्चन है अपना, उस संरचना का नाम बताइए जो पशु कोशिका में आसपास के परिवेश से कोशिका अवयव को पृथक करती है। पृथक मतलब अलग, पृथकृत करती है। इसका आंसर रहेगा कोशिका झिल्ली, कोशिका झिल्ली। जो दसवां क्वेश्चन है, गेहूं एक बीजपत्री है क्योंकि, क्योंकि इसमें रेशेदार जड़ प्रणाली है, क्योंकि इसमें इसका आंसर होगा दोस्तों पहला ऑप्शन, पहले ऑप्शन इसका सही है। अगला क्वेश्चन है अपना, ऊतक का एक उदाहरण है। इसमें ऑप्शन देखते हैं क्या क्या दिए हैं, सभी होगा दोस्तों इसमें। अगला क्वेश्चन है अपना सोलहवां क्वेश्चन है दोस्तों अगला, अमोबा में अलैंगिक जनन इस, इसके माध्यम से होता है। इसमें आंसर होगा दोस्तों आपको द्विविखंडन, द्विविखंडन के द्वारा होता है। क्वेश्चन है अपना, बड़े बांधों के निर्माण का विरोध इस कारण होता है। इसमें ऑप्शन दिए पर्यावरणीय कारण, आर्थिक कारण, सामाजिक कारण, उपर्युक्त सभी। ये आंसर होगा सही इसमें उपर्युक्त सभी। अगला क्वेश्चन है अपना, निम्न में निम्न में से कौन सा एक ताप सुघट्य है? इसमें होगा दोस्तों पीवीसी। क्या होगा? पीवीसी।
अगला क्वेश्चन है अपना, जब एक दंड चुंबक दो बराबर भागों में काटा जाता है तो प्रत्येक भाग एक चुंबक बन जाता है। इसमें चौथा आंसर सही होगा, प्रत्येक भाग एक चुंबक बन जाता है। अगला क्वेश्चन है, सौर इसके बने होते हैं, सौर सेल अर्धचालक के बने होते हैं। अगला क्वेश्चन है, प्रकार की पेशी लंबी गतिविधि के द्वारा थक जाती है, धारीदार, धारीदार से थक जाती है, धारीदार पेशी से थक जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या अत्यधिक ठंड के विरुद्ध ध्रुवीय भालू को रोधन प्रदान करता है? इसका आंसर है दोस्तों वसा परत, वसा परत। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। लाइक शेयर कमेंट और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।